नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनमिंदर और मेरी चैनल Mbispeaks पर आप लोगों को स्वागत है जब कोई बड़ा मंतरी या कोई हाई पर्फायल वेक्टी कानून की ग्रिफ्ट में आता है तो उसकी तबियत क्यों खराब हो जाती है अच्छा पहले यह समझ बीजें कलकत्ता हाई कोट ने परवतन नेदिशालेक को पस्चिम मंगाल के ग्रिफ्टार मंतरी पार्थ सिठर जी को कल एम्स भूम्नेशर ले जाने का निर्देश दिया है कोट पस्चिम मंगाल की ग्रिफ्टार मंतरी को सरकारी होस्पिटल एससकेम में स्थानांत्रिक करने के खिलाब परवतन नेदिशाले यहने की एडी की याजिका पर सुनवाई कर रही थी कोड ने कहा कि आरूपी को एससकेम होस्पिटल से एम्बलेज द्वारा कोलकता के नीता जी सुभाचन बोस अंतरास्थिये हवाई अडे पर ले जाए जाए जाएगा और उसके बाद उनके वकीर और उनके एक उनके साथ एक एससकेम के डॉक्टर भी होंगे अदालत ने एंप्स भुवनेश्वर के अधिकारियों को काडियलोजी नेफ्रोलोजी और सांस के डॉक्टर और एंडो क्रिणोलोजी के एक्सपॉर्ट डॉक्टर है उनकी एक टीम द्वारा इन महाशे की जाज करने को कहा है मेरी इनके साथ पूरी सहानगुती है आप लोगों की भी होनी चाहिए लेकिन आपको नहीं लगता कि इस समय वो उद्योग और वालीजे मंतरी है मतला जब उन्हें अरेस्टिंग होती है उनकी और जब उन्होंने घोटालक किया हुआ था तब उनके पास शिक्षा भी भाग था तो ऐसे व्यक्ति को जब लिटार्ट किया जाता है तो उनकी तबियत ख़राव हो जाती है और उसके बाद कापी सारी कोट कचैरी उनको हस्पिटलाइस करने के लिए होती है पहले मैं आपको यह बता दूं कि उनको जो है क्यों अरेस्ट किया गया है बस्चिम बंगाल में शिक्षत भरती गुटाले को ले करके उद्द्योग और वानिजम मंतरी पार्थ चेटर जी को इडी ने गि कि पूछता हुई उसके बाद उने गिरिवतार किया गया इसके लावा इडी ने उनके करीबी उनकी दोस्त अर्पिताब मुखर जी को भी हिरासत में लिया है आपकी किरोसिटी बढ़ रही होगी आप जानना चाह रहे होंगे कि क्यों तो आप इसको इस तरीके से समझिए इडी ने पस्षिम मंगाल के मंतरी पार्थ चेटर जी को राज में शिक्षक मंतरी खोटाले जो जुड़े मनी लॉर्णिंग के मामले में अरेश्ट किया है ग्रिपतारी के साथ साथ उनकी जो एक दोस्त है अरिपता मुकर जी के पास से 20 कड़ों रुपए बरामत होते हैं यह सब कुछी घंटों के बाद हो जाता है इडी ने कहा है कि अर्विता के ठीकानों पर उनके जो आवास हैं जो उनके ऑफिसीज हैं उन जगाओं पे छापे मारी के दोरान करीब 20 करोड रुपए और 20 से जादा अधिक मुबाइल फोन भी जब्त किये गए हैं हलाकि फोन फोन जो बरामद हुए हैं उनका उद्देश क्या है यह भी पता लगाए जाना पागी है अच्छा जाच अजनसी ने अपने एक ब्यान में कहा है कि यह जो राश्ची एससी घोटाले के अपराद की आय होने का उन्हें संद्धे है यह अजनसी ने अपराद जब बयान जारी किया तो उसमें का पाच चटर जी इस समय उद्योग और वानेजी मंत्री हैं लेकिन जब घोटाला हुआ था जैसा कि मैंने आपको बताया तब उनके पास एजुकेशन डिपार्टमेंट था नगदी की बरामत्गी के बाद रात भर रात भर तनमूल नेता से प पूश्ताश के बाद चटर जी को गिरिवतार किया, बतलि ऐसे ही हवा में उन्हें गिरिवतार नहीं किया था उनको 26 गंटे की पूश्ताश होती है उसके बाद उनको गिरिवतार किया गिफ्तारी के बाद उनको कॉल्टेटा के बैंक शॉल कोट में पीश किया गया इसके लावा इडी ने शीक्षा राजमंत्री परेच सी अधिकारी और पस्षिम बंगाल प्राथमे की शीक्षा बोड के पूर अध्यक्ष मानिक भट्टा चारे और उनके अन्य परिशरों सही लगबग एक दर्जन स्थानों पे छापे मारी की इसके अलावा कल्यान मैं भटचारे कुछनसी अधिकारी और पस्षिम मंगाल केंद्रिये विद्याले सिवा अयोग के सलाकार डॉक्टर एस्पी सिन्हा के यहां भी छापे मारी हुए अच्छा एक खास बात यह है कि तन्मूल कॉंग्रेस ने अर्पिता मुकर्ची से यह कहते हुए एक डिस्टर्स बना लिया है एक दूरी बना लिया है कि उनका पार्टी से कोई लेना देना नहीं है यह उनकी जिम्मेदारी है कि वे या उनके वकील इन सब सवालों का जबाब दें मतलब उन्होंने अपनी सवाई दे दी एक ट्वीट करके और बंगाल के स्पीकर विमान बनर जी ने कहा कि चांच इसनशी को विधान सबाके किसी भी सदस्य को भ्यपतार करने से पहले स्पीकर को सूचित करना शाहिए उन्होंने यह भी कहा कि E.D. या C.B.I. किसी भी सांसर्द या विधायक को गिर्पतार करते सब्हें लोंग सभा या विधान सभा के अद्धिक्ष को सूचित कर दी है, ये सम्मेदानिक मानदर्ड है, लेकिन मुझे, यानि कि उन्हें चटर जी की गृपतारी के बारे में ED की और से कोई सूचना नहीं नहीं, ये उल्टाब उन पर आरोग लगा रहे हैं, किंद्री मंतरी आर्चंदर शेकर ने तो वच्चु रहती हैं, वे कानून परवर्तन एजन्सियों को, उनकी जार्च को विफल करने के लिए ड़ाने की कोशिश करते हैं, इसलिए उनकी सरकार में विष्टाचार का कोई मामला सामने नहीं आता, उन्होंने उनको सेफ करके रख लिया है, अपने सेम को, आगे वो आता है, अच्छा, तन्मूल कॉंग्रेस ने इंचापों को केंदर की बीजेप सरकार द्वारा अपने राजनितिक विरोधियों को परिशान करने की चाल मताया है, इस मुद्दे में किसी भी भूमिका से इंकार करते हुए, बीजेपी ने दावा किया है कि CBI और EDCIE रास्त की बीजेपी को बता रहे हैं, बीजेपी ने कहा है कि वो इनके अजन्सीज वो हैं, CBI और EDCIE उनकी जाच सही रास्ते पर चल रही है, अब मैं आती मूँ जासे मैंने बात शुरू की थी, बड़े बड़े जो हाई प्रफाइल लोग होते हैं, जैसे कि ये, मिस्टर चटर जी, बीबार हो गए, 26 गंटे की पूर्चाश के बाद एकदम से उनकी तबहत खराब हो गई, इडी में चटर जी को सरकारी SS केम होस्पिटल भेजने के निचरी अदाल के आदेश को चुनोती देते हुए, आज याने के रभीवार याने के 24 जोलाई को हाई कोट का रूप किया था, केंद्री एगंसी ने पेंग शौल कोट के उस आदेश को चुनोती देती, जिसमें चटर जी को सरकारी SS केम होस्पिटल लेजाने का निदेश दिया गया था, निचरी अदालत ने शनिवार को चटर जी को दो दिन की एडी की इरासत में भेज दिया था, याने के कल, और एडी के वकीलों ने ये दावा किया है कि राज्य के वरिष्ट मंत्री चटर जी एक पनखाफ सली विक्ति हैं, इसलिए, इसलिए उन्हें सरकारी हस्पताल में नहीं रखा जाना चाहिए, कि महीं चटर जी के वगीलों ने भी इसका फिरूत किया है और उन्होंने कहा है कि उनका इलाज एसे स्केम होस्पिटल में उच्छी तरीके से क्या दार है तो आप यह बताईए कि इतना बड़ा घोटाला उनके दोस्त के पास से करोण रुपे मिले हैं पूष्टाश हुई है 26 गंडे की पूष्टाश के बाद उनको उनके अरेस्टिंग हुई है लेकिन जैसे ही उनको एरेस्ट किया जाता है उसके बाद उनकी तवेत खराब हो जाती है उनकी जो दोस्त है अर्विता मुकर जी उन्हें भी हिरासत में लिया हुआ है तमाम सारी बाते हैं लेकिन मुझे यह नहीं समझ में आता कि हाई परफाइल लोग जो है एक्दम जब ग्रिफ्ट में आते हैं कानून के तो वो बिमार पड़ जाते हैं जबकि जो गरीब आदमी होता है जिसकी कोई सुनने वाला नहीं होता है वो कुछी घंट में जेल की सलाकों के पीछे पहुंद दाता है यह दोस्तों आप देखिए क्योंकि एजनसी जो चार्च कर रही है वो बहुत नियम और काईदे से कर रही है अब अगर उनकी तवयत खराब हुई है और डॉक्टरों की टीन अगर उन्हें यह बता रही है कि वो उनकी तवयत खराब है तो उनको इलाज के लिए जहां भी कोट कह रहा है वहां उनको लेके जाए जाएगा क्योंकि उनका यह कहना है कि उन्हें सरकारी होस्पिटल में अपना इलाज नहीं करवाना है एक तो यह बात कि सरकारी होस्पिटल फिर बनाए किसलिए है अगर वहां किसी को इलाज ही ने करवाना उनके लोग यह कह रहे हैं कि वह बहुत बड़ी हस्ती हैं इसलिए उनका इलाज वहां नहीं करवाना है तो इन हॉस्पिटर्स को किन के लिए बनवाया गया है दूसरा यह कि उनकी दवेद खराब हुई है तो अब उन्हें अच्छी से कोट भी जाते हैं और उनको जो भूमनेश्वर के एम्स है वहां पर उनको ले जाने का निर्देश दिया है फिलाल दोस्तों इतना ही आप अपना और अपनों का ख्याल लगिए और आज सुम्भर की सुबह सब्ता का पहला दिन उमीद करती हूं विश्च करती हूं कि आपक पुर्ण सब्ता बहुत अच्छा जाए और आप मेरा चैनल अबीश्विक्स लगतार देखते रहें जय जय भरत